हो मेंस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दोज़ाच चौबिस का किताब पहली बार नीजुलेंड ने जीता नमस्कार दोस्तों स्वागे था आपके गेम उन किर्केट मैच में जहां आज हम आपको सबसे रोमांचक मुकाबली की पूरी जनकारी देंगे आज के मैच में नीजुल मैच की मुक बाते और सांदार लंबो पर नजट डालते हैं दोस्तों और अभी तक हमारे चेनल गेम उन किर्केट मैच को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लिज सब्सक्राइब कर लिजेगा और साथे साथ बैल एकन भी दबाते दोस्तों पहली बार चैंपियन बनी न नाम की है इसके साथ ही सौथिप्रिका का लगतार दूसरी बार फाइनल में हार का सिलसला जारी रहा पिछले साल भी सौथिप्रिका को अस्टेलिया के हाथों हार का सामना करना पड़ा था पहले बल्लिबाजी करती वे नीजुले ने बनाए 159 रन नीजुलें की बल्लिबा पारी बिल्कुल निरासा जनक रही। 159 रनों का पीछा करते विए सौथ अपरिका की टीम संगर्स करते विए नजर आई। पूरी टीम सिरिफ 126 रन ही बना सकी। नीजुलेंड के गेंदबाजों ने सटीक लैन और लैन से गेंदबाजी की जिससे सौथ अपरिका की बल्लेबाजों को रन बनाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई। प्लेयर अब दर टूनामेंट के किताब भी मिला। सौथ अपरिका के हार की बड़ी वजा। सौथ अपरिका के लिए या एक निरासा जनक दिन रहा लगतार दूसरी बार फैनल में पहुंचने के बाद भी सौथ अपरिका टीम कीताब जितने में नकाम रही। पिछले साल सौथ अपरिका टीम को अस्टेलिया के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। इस बार की हार टीम के लिए और भी निरासा जनक रही। क्यूंकि एक सौन्टाउन रणों का लच्ट का पीछा करने में उनकी बल्लेवाजी पूरी तरीके से फलोप रही। दोस्तों नीजुल इस किताब को अपने नाम कर लिया है। अगर आपको क्रिकेट के ऐसे ही सांदर अपडेट चाहिए तो जुड़े रहे गेम और क्रिकेट मेंच के साथ मिलेंगे आपको अगले अपडेट में सब तक के लिए धन्यवाद चाहिए।